नमस्कार, मैं हूं श्रीकांत प्रत्यूष और आप देख रहे हैं City Post live dot com. आपके जहन में सवाल उठ रहा होगा कि महागठबंधन में upendra kushwaha की क्या भूमिका होगी। upendra kushwaha बहुत दिनों से चुप्पी साधे हुए हैं और उनका कोई बयान नहीं आ रहा है सीटों के बंटवारे को लेकर। लेकिन upendra kushwaha के घर उनके पार्टी के कार्यकर्ता पहुंच रहे हैं, आरजेडी के कार्यकर्ता पहुंच रहे हैं और आज नालंदा लोकसभा क्षेत्र से आरजेडी के कार्यकर्ता पहुंचे थे और सबकी मांग यही थी कि upendra kushwaha आरजेडी से वो सीट ले लें अपने खाते में तो उनकी जीत सुनिश्चित हो जाएगी।
तो हम यही आपको कहेंगे।
ध्यान रखते हैं इस बात का।
जी।
क्या वीरेंद्र जी?
ये मेरा लिस्टवा जो था प्रदेश वाला।
तो डायरी दे रहे हैं कार्ड।
उनका कहना है कि कांग्रेस पार्टी के खाते में अगर ये सीट गई तो कोई फायदा नहीं होगा, कांग्रेस ये सीट जीत नहीं पाएगी। और पिछली बार आशीष रंजन सिन्हा कांग्रेस के उम्मीदवार थे, लेकिन अपनी बिरादरी यानी कुर्मी जाति का वोट नहीं ले पाए थे और ये कुर्मी बहुल इलाका है, नीतीश कुमार का गढ़ है, उनका गृह जिला है। तो upendra kushwaha के लिए ये बहुत बड़ी चुनौती है कि नीतीश कुमार के गृह जिले की लोकसभा सीट पर नीतीश कुमार को शिकस्त दें। तो इस बात को ध्यान में रखते हुए आरजेडी के नेता कार्यकर्ता भी चाह रहे हैं कि upendra kushwaha नालंदा के सीट लेने को तैयार हो जाएं। हालांकि upendra kushwaha ने अभी कोई आश्वासन नहीं दिया आरजेडी के कार्यकर्ताओं को, नेताओं को, और कहा कि ठीक है, देखा जाएगा, जो जीत पाएगा उसी को टिकट दिया जाएगा। upendra kushwaha ने कहा कि महागठबंधन में केवल उन्हीं लोगों को टिकट दिया जाएगा जो जीत सकते हैं, हारने वाले को टिकट नहीं दिया जाएगा, चाहे वो कितना भी ऊंची पहुंच वाला क्यों ना हो। तो upendra kushwaha एक तरह संकेत दे रहे हैं कि महागठबंधन में सब कुछ ठीक है, महागठबंधन एकजुट है और उसकी कोशिश यही है, उसके घटक दलों की कोशिश यही है कि जहां से भी किसी भी घटक दल का नेता चुनाव लड़े तो जीते, उसकी जीत सुनिश्चित किया जाए। तो उन्होंने समझाया कि आपकी भावना से मैं बहुत प्रभावित हूँ और आपकी भावना का ध्यान रखूंगा जब सीटों की बंटवारे पर बात चलेगी। तो, तो अब सबसे बड़ा सवाल है कि क्या upendra kushwaha नीतीश कुमार के गृह जिले की लोकसभा सीट नालंदा पर दावा ठोकेंगे? क्या उस, वो सीट मांगेंगे? क्योंकि उस सीट से तो लगातार नीतीश कुमार के प्रत्याशी ही जीतते रहे हैं, यानी कोई भी चुनाव मैदान में खड़ा हो जेडीयू के टिकट पर तो उसकी जीत सुनिश्चित मानी जाती है। तो क्या ऐसे में एक जेडीयू की सबसे फाइनल, सबसे मजबूत सीट पर upendra kushwaha दावा करेंगे, उस सीट से अपने पार्टी के प्रत्याशी को चुनाव लड़ाने की कोशिश करेंगे? ये सबसे बड़ा सवाल है, क्योंकि उस सीट से उनकी पार्टी में लड़ने वाला कोई मजबूत दावेदार भी अभी नहीं है।
तो देखिए क्या होता है, ये सोची समझी रणनीति के तहत RJD के नेता upendra kushwaha से उस सीट की मांग करने के लिए कह रहे हैं, या सबकी योजना ये है कि नीतीश कुमार के गढ़ में घुसकर नीतीश कुमार को चुनौती दी जाए। ये तो आने वाला वक्त बताएगा कि कितनी बड़ी चुनौती ये बन सकेंगे नीतीश कुमार के गढ़ में नीतीश कुमार के प्रत्याशी के लिए। जो भी होगा नतीजा आपके सामने आ ही जाएगा। फिलहाल इतना ही। आप City Post live देखते रहिए। अगर आपने अब तक हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर लीजिए। आपका सहयोग समर्थन लगातार मिल रहा है, उसके लिए बहुत बहुत आभार। नमस्कार।